नमस्कार, मेरा नाम राघव है और आप Molitics देख रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया कि Bilkis Bano केस में जो 11 दोषी थे उन्हें जो गुजरात सरकार ने रिहाई दी थी उस फैसले को रद्द किया जाए और उन 11 लोगों को फिर से हिरासत में भेजा जाए। लेकिन ये फैसला, इसके कई पहलू हैं, कई एंगल हैं। गुजरात दंगे में क्या हुआ था, Bilkis Bano के साथ क्या हुआ था, क्या वो अकेली थीं या उनके घर के और सदस्य भी थे। बिल्किस का जो 22 साल का संघर्ष है उसे आप एक फ्रेम में नहीं दे सकते हैं। उसकी कई परतें हैं, उसमें दर्द की कई कहानियां हैं। मेरे साथ shyam meera singh हैं, पत्रकार हैं और श्याम ने इस केस पर स्टडी की है। श्याम, पहला सवाल तो मेरा यही है कि बहुत सारे लोग ये नहीं जानते हैं कि बिल्किस के साथ असल में क्या हुआ था। लोगों ने कहानी को दूसरे एंगल से सुना है और उन्हें नहीं पता कि बिल्किस अकेली नहीं थी, बल्कि ये जो पूरा शोषण का चक्र चला है उनके पूरे परिवार ने इसको झेला है। मैं चाहूंगा कि पहले आप शुरुआत से उस कहानी का फ्रेम बताएं कि क्या घटनाक्रम था।
तो गुजरात में एक दाहोद नाम का एक ज़िला है जहाँ पे एक रंधिकपुर नाम का गांव है। तो बिल्किस वहीं की रहने वाली थी। तो gujarat riots जो शुरू होते हैं करीब सत्ताईस अट्ठाईस फरवरी से और जो आगे करीब पाँच तारीख तक चलते, पाँच मार्च तक। तो बिल्किस के साथ जो घटना हुई वो तीन तारीख के दिन हुई। तीन मार्च के दिन बिल्किस के गांव रंधिकपुर में कुछ लोगों के द्वारा आग लगाई जाती है। करीब साठ मुस्लिम घर थे जिनमें आग लगाई जाती है। बिल्किस उस वक्त किचन में खाना बना रही थी। उनकी चाची आवाज़ देती है कि भागते हैं, मतलब भागो। तो जैसे ही बिल्किस किचन में खाना बना रही हैं, वो सारा सामान छोड़ के बिना चप्पल पहने अपनी एक बेटी है, उनकी तीन साल की बेटी है जिसका नाम था सालेहा, तो सालेहा को लेकर वो एकदम भाग जाती हैं। उनके पति और हस्बैंड कहीं बाहर थे, वो अपने अलग दूसरी जगह भाग रहे थे। तो इनके साथ पूरा एक परिवार था जिसमें करीब सत्रह लोग थे और सत्रह या मतलब मैं उसका एक एग्जैक्ट नहीं बता सकता, लेकिन मतलब उसमें चाचा चाची बच्चे छोटे छोटे। तो बिल्किस की बेटी थी एक तीन साल की और बिल्किस खुद गर्भवती थी पाँच महीने की। तो पाँच महीने की गर्भवती बिल्किस भागती हैं और वो अलग अलग गांव में जाते हैं। पहले किसी सरपंच के यहाँ जाते हैं, उसके यहाँ शरण लेते हैं, फिर एक स्कूल में जाके शरण लेते हैं, फिर वो किसी दूसरे गांव में जाके लेते हैं। तो ये इस ऐसे कर करके इनको रात हो जाती है। और रात में उनकी बिल्किस की जो बहन है समीम, तो समीम को एक बच्चा होता है और शायद बच्ची थी वो, और एक ही एक ही दिन की बच्ची। अगले दिन ये फिर एक जगह जाते हैं, फिर ये हाईवे वाला रास्ता नहीं लेते, ये कच्ची रास्तों पर निकलते हैं। तो कच्चे रास्ते पर जाते हुए दो ट्रक होते हैं जिनमें दंगाई भरे हुए हैं, जिनके हाथ में तलवारें हैं, डंडे हैं, और उनको ये लोग दिख जाते हैं। इंटरेस्टिंग बात इसमें यह है कि इसमें बिल्किस के गांव के भी लोग थे।
जिनने इसमें बिल्किस का, जिसने बा, बाप का इलाज किया था, बिल, बिल्किस का इलाज किया था, उस डॉक्टर का बेटा भी था, एक चूड़ी बेचने वाला था, एक होटल का मालिक था, छोटे मोटे होटल जो होते हैं, इसके अलावा एक ग्राम पंचायत का सदस्य भी था। तो बिल्किस उन लोगों को जानती थी, ऐसा नहीं है कि वो नए थे। तो इन लोगों ने इन लोगों को देखा कि सारी ज़्यादातर उसमें महिलाएं थी, पुरुष शायद दो ही थे, और उनको देख के ये एक जगह रोक लेते हैं और फिर एक कमरे में मान के चलो इनके साथ महिलाओं के साथ बलात्कार करते हैं। करीब आठ महिलाएं थीं जिनके साथ बलात्कार किया गया, जिसमें बिल्किस भी शामिल थी, बिल्किस की माताजी भी शामिल थी और उनके बहन समीम भी थी। तो समीम जिसने एक दिन पहले बच्ची को जन्म दिया, एक रात बल्कि एक दिन भी नहीं, उसके साथ भी बलात्कार किया गया। खुद बिल्किस जो पाँच महीने की गर्भवती थी उनके साथ बलात्कार किया गया, उनके सामने उनकी माँ का बलात्कार किया गया और पूरे परिवार के सामने बलात्कार किया गया। और ऐसे करके उन सभी महिलाओं की और सभी पुरुषों की वहाँ हत्या कर दी जाती है। तो बिल्किस को उन्होंने समझा कि ये मर चुकी है और देख के वो लोग चले गए। बिल्किस होश में भी नहीं थी, तो उनको जब होश आता है तो वो अपने आसपास देखती हैं कि सारे जो परिवार के लोग हैं वो सारे मारे जा चुके हैं। बिल्किस के हाथ में उसकी बेटी थी तीन में तीन साल की सालेहा, और उस सालेहा को भी बिल्किस के हाथ से लेके उन्होंने पत्थर पे पटक के मारा था। तो जिन लोगों को आगे जाके जो भी छूट मिली, उनको रिहाई दी गई, तो ये वो लोग थे जिन्होंने तीन साल की बच्ची को मारा, जिन्होंने एक साल एक दिन के बच्चे को मारा, जिन्होंने रेप किए, उन लोगों को आपने मारा। तो इसी को देखते हुए सुप्रीम कोर्ट ने अभी एक तरह से कहा है कि ऐसे के मतलब केवल न्याय होना नहीं चाहिए, न्याय होते हुए दिख, दिख, दिखना भी चाहिए। और ये कहते हुए भी हाई कोर्ट का जो फैसला या किसी का भी कोर्ट का फैसला है सुप्रीम कोर्ट ने वापस किया।
इसमें एक चीज़ और समझ नहीं आती कि जो लोग बिल्किस के साथ रह रहे थे, बिल्किस का, बिल्किस के परिवार का इलाज कर रहे थे, जानते थे कि हमारे पड़ोसी हैं, अचानक से ऐसा क्या हो जा रहा है कि वो उनकी हत्या करने के लिए भी तैयार हैं, बलात्कार के लिए भी तैयार हैं, तीन साल की बच्ची की हत्या करने के लिए भी तैयार हैं। ये टेंडेंसी इंसान के भीतर बचपन से होती है या किसी घटनाक्रम से पैदा हो जाती है? क्या हो जाता है जब धार्मिक उन्माद होते हैं तो उसमें दंगों के बीच में बलात्कार को कैसे कोई धर्म जस्टिफाई कर सकता है?
नहीं, ये तो बिल्कुल नहीं किया जा सकता। लेकिन जब मान के चलिए साबरमती ट्रेन में जो हुआ, जो घटना हुई, सरकार का काम ये होता है कि किसी भी तरह इस तरह की अगर कोई घटना होती है दुर्भाग्यपूर्ण, चाहे उसमें हिंदू मारे जाएं, मुस्लिम मारे जाएं, और हालांकि साबरमती एक्सप्रेस की भी अपनी एक कहानी है, वो ऐसे साफ जो दिखती है वो नहीं है। मैंने एक वीडियो बनाई थी और उसमें पूरा एक डिटेल में बताया था कि उस ट्रेन का इतिहास क्या था, वो तीन दिन से चल रही थी, चार दिन से चल रही थी, उसमें क्या हो रहा था, वो लोग क्या कर रहे थे, फिर उनके साथ घटना क्यों हुई, इस तरह की। लेकिन उसी को एक तरह से दिखा के कि हिंदुओं को मार दिया गया तो अब तुम यहाँ मार सकते हो। अब वही तो कह रहा हूँ कि जो डॉक्टर का बेटा है, चूड़ी वाला है, होटल वाला है, उन सब ने रेप किए जो खुद बिल्किस को जानते थे।
तो अब ये तो यही, इस पे तो मैं मतलब क्या ही कह सकता हूँ।
इसका दूसरा पहलू, जो गुजरात सरकार ने जो फैसला लिया, 11 लोगों की रिहाई हुई।
इसमें मैं सरकार की रिहाई का जो आपने कहा ना कि कोई कह सकता है कि ये नियमबद्ध है, कानून के तहत उनको छूट दी गई है क्योंकि कैदियों का व्यवहार बहुत अच्छा रहा होगा, लेकिन सरकार का जो रोल है वो मैं आपको थोड़ा सा बताना चाहता हूँ।
हम्म। हम्म। हम्म।
बिल्किस का जब रेप हुआ, जब उनके परिवार के लोग मारे गए, टोटल उसमें चौदह लोगों का नरसंहार हुआ था। तो जब वो चौदह लोग मारे जाते हैं तो बिल्किस जब जैसे जैसे उसको देखा कि अब यहाँ पे मेरे घर के मार दिए गए, तो वो जैसे भागती है रोती हुई बिलखती हुई, तो उसको एक आदिवासी महिला दिखती है और बिल्किस ने कोई कपड़े नहीं पहने हुए थे सिवाय एक पेटीकोट के। तो वो आदिवासी महिला बिल्किस को कपड़े देती है कि तुम कपड़े पहन लो, और वो पानी मतलब वहाँ पे पानी देती है थोड़ा सा। वहीं पे एक पुलिस कांस्टेबल था, तो वो उस पुलिस कांस्टेबल के साथ जाती है। बिल्किस रिपोर्ट लिखाती है कि मेरे परिवार के चौदह लोग मारे गए, है ना, मेरे साथ बलात्कार हुआ है। लेकिन उस पुलिस कांस्टेबल का नाम भी मैंने लिखा हुआ है अपने उसमें, उसका नाम था सोमा भाई गोरी। तो उन्होंने एफआईआर भी दर्ज नहीं की बिल्किस की। इसके बाद वो उनको रिलीफ कैंप में ले गए।
हम्म।
रिलीफ कैंप में उनके पति मिलते हैं, वहीं पे उनके पति, मतलब ये मान के उनके जो पति थे याकूब रसूल शायद उनका नाम था, तो वो भी उनको ढूंढते हुए जा रहे हैं। बिल्किस अपने परिवार के लोगों को ढूंढ रही है। तो उनका मिलन एक तरह से रिलीफ कैंप में हुआ। और वो देखते हैं कि याकूब बताते हैं कि जो बिल्किस थी एक जगह मतलब एक तरह से परेशान और एकदम डिप्रेस्ड, सहमी हुई, डरी हुई एक कोने में थी।
सहमी हुई।
उन्होंने पहचाना कि ये बिल्किस है, तो उन्होंने उससे बात करी। बात करने की इवन उसने पूछा ही नहीं कि तुम्हारे साथ क्या हुआ, वो समझ गया कि क्या हुआ है। पंद्रह दिन बाद जाके उन्होंने फिर एक एफआईआर लिखाई, एफआईआर लिख गई। उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद जो पोस्टमार्टम होते हैं वो लाशें यूँ सड़ी रही हैं वहाँ पे, है ना।
हम्म।
पोस्टमार्टम हुआ तो उनके कोई बायोलॉजिकल सैंपल नहीं लिए गए, कोई खून के जो ब्लड के सैंपल लिए जाते वो नहीं लिए गए, जबकि डॉक्टर्स को ये पता था कि ये केस के लिए कितने इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं।
हम्म।
पोस्ट पोस्टमार्टम हो रहा है तो उनको लिया नहीं गया कि ताकि केस प्रूव ही नहीं हो। पूरी मशीनरी इस तरह से काम कर रही है, आपकी पुलिस एफआईआर नहीं लिख रही, आपके जो पोस्टमार्टम करने वाले लोग हैं वो पोस्टमार्टम अच्छे से नहीं कर रहे। फिर आगे जाके 2003 में करीब जब ये फास्ट ट्रैक कोर्ट के थ्रू ये चीज़ें हुई, तो जो जुडिशियल मजिस्ट्रेट था उसने इनको रिहा कर दिया सब लोगों को, कि 2003 की बात है शायद जनवरी की, तो इन सबको रिहा कर दिया जाता है।
हम्म। हम्म।
उसके बाद जज कहता है कि हमारे पास कोई सबूत ही नहीं है। सबूत तब हो जब पहले पोस्टमार्टम ढंग से हो या बाकी चीज़ें हों, या बिल्किस का भी जो एक
हम्म।
जहाँ पे पोस्टमार्टम हुआ वो भी अच्छे से नहीं करे गए, मेडिकल सैंपल अच्छे से नहीं लिए गए। फिर ये मामला एनएचआरसी जो ह्यूमन कमीशन है उसके पास जाता है। तब केंद्र में कांग्रेस की सरकार थी और फिर एनएचआरसी की मदद से, कुछ एनजीओ की मदद से इनका मामला सुप्रीम कोर्ट में पहुंचता है। फिर सुप्रीम कोर्ट ये देखता है कि किस तरह की कोताही बरती गई है, किस तरह का लापरवाही बरती गई है। उस आधार पर सुप्रीम कोर्ट ये मामला सीबीआई को देती है और गुजरात कोर्ट से लेके इस मामले को मुंबई में, Maharashtra में ट्रांसफ़र किया जाता है। इसके बाद 2008 में जाकर जनवरी के महीने में इन लोगों को सज़ा मिलती है। मतलब जो गुजरात की कोर्ट में जो बंदे रिहा कर दिए गए, बाइज्जत रिहा किए गए, उनको मुंबई की जो कोर्ट है या सीबीआई स्पेशल कोर्ट थी, उसने उम्र कैद की सज़ा सुनाई है। तो ये जो अंतर देख रहे हो कि एक पूरी तरह से रिहा है और एक उम्र कैद की सज़ा दे रहा है, तो ये जो अंतर है, यहीं पे एक सरकार का रोल होता है कि आप किस तरह से काम कर रहे हो, मानवता के लिए कर रहे हो, निष्पक्ष हो कि नहीं। तो जो 2008 में इनको सज़ा हुई उम्र कैद की, इसके बाद इन्हें 2022 में 15 अगस्त के दिन इनको छोड़ दिया गया कि आपका व्यवहार अच्छा था, 15 साल हो गए। जबकि इस तरह के जो कैदी होते हैं, जो रेयरेस्ट ऑफ द रेयर वाले केस में, इनको इतनी जल्दी आसानी से नहीं छोड़ा जाता।
हम्म। इसमें एक चीज़ मैं और देखता हूँ, जैसे उनकी रिहाई होती है, आज़ादी का अमृत महोत्सव चल रहा था, तो स्वागत हुआ है, फूल माला डाले गए हैं, ढोल बजाते हुए ले गए हैं। एक महिला इस दर्द से गुजरी है, उसको इस बात की तसल्ली है कि जिन लोगों ने मेरे साथ गलत किया था वो जेल के अंदर है। वो जब दोबारा जेल से बाहर आते हैं और इस चीज़ को सेलिब्रेट करते हैं तो कहीं ना कहीं वो ये भी कह रहे होते हैं कि देखो हम फिर से आ गए हैं, एक चीज़। तो उसका असर किस तरह से पड़ता है बिल्किस पर? और एक दूसरा पहलू कि बिल्किस की ये अकेले की लड़ाई नहीं है, हिंदुस्तान रेप के केसेस में अच्छी खासी संख्या देख रहा है और उसमें अगर आप आंकड़े देखें तो वो कम होते नहीं दिखते हैं, एक साल कम होते हैं 2022 में तो 23 में फिर बढ़ जाते हैं। तो बिल्किस के एग्जाम्पल से बाकी महिलाओं को भी ताकत मिलती कि नहीं, न्याय मिलता है भले देर से ही सही, लेकिन इन लोगों के बाहर आने से फिर उसको पॉलिटिकली सेलिब्रेट करने से क्या वो तमाम महिलाओं की लड़ाई कमज़ोर हुई है?
बिल्कुल, ये एक तरफ कहते हैं कि सबका साथ सबका विकास कहते हैं, इनके नारे हैं, लेकिन कहाँ ये दिख रहा है कि बिल्किस के साथ जो हुआ वो सबका साथ है कि नहीं। और इसमें hindu muslim छोड़ते हैं, एक इंसानियत की बात है। और कोई अगर मान के चलो चींटी भी मर जाती है तो भी दुख होता है, पेड़ भी कटता है तो भी दुख होता है, कोई गिलहरी भी बाइक के आगे आ जाती है तो दुख होता है। आपको इतने चौदह लोगों का परिवार पूरा मार दिया गया, बलात्कार किया गया, और फिर उनके साथ आपकी सिंपैथी नहीं, आपकी सिंपैथी किसके साथ है? रेप करने वालों के साथ, जिन्होंने रेप किए। तो ये है इसमें।
तो कहीं ना कहीं इस स्टोरी को आज करने का कारण ये भी था कि न्याय व्यवस्था हिंदुस्तान में एक बार फिर से ये साबित करने के तौर पर तो हम चले गए कि सरकार कोई भी हो, लेकिन जो न्याय है उसे न्याय संगत ही रखा जाएगा। उन तमाम दोषियों को दोबारा जेल भेजा जा रहा है। ये बिल्किस की जीत है, हिंदुस्तान की महिलाओं की जीत है, लेकिन इसके पीछे के संघर्ष की कहानियाँ आप ज़रूर देखिए, क्योंकि बिल्किस ने इस लड़ाई को 20 साल तक लड़ा है और वो लड़ाई आपके लिए बहुत ज़रूरी है। बाकी अपडेट्स के लिए Molitics के साथ बने रहिए। आपको हमारी रिपोर्ट कैसी लगी कमेंट बॉक्स में बताइए, अपनी राय ज़रूर दीजिए ताकि उस पर हम आगे की रिपोर्ट बना सकें। धन्यवाद।